नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। फाइनली जो जो बच्चे haryana police का वेट कर रहे थे उनके लिए एक गुड न्यूज़ आई है। बहुत जल्द आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। जैसे कि आपको पता ही है कि इस haryana police की भर्ती के लिए नियम संशोधित किए जा रहे थे हरियाणा गृह मंत्रालय के द्वारा, और उसमें कुछ चेंजेस भी हुए हैं। तो जान लेंगे इस वीडियो में हम haryana police की वैकेंसी कब तक आ सकती है और इसका एग्ज़ाम कब तक हो सकता है, इसकी इलाज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है और एज क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ हम इस वीडियो में जान लेंगे। और अंत में मैं ये भी बताऊंगा आप, आपको कि haryana police के लिए बेस्ट कोचिंग आप कैसे कर सकते हैं, सेल्फ से कर सकते हैं या फिर कोर्स लेना चाहिए आपको। एवरीथिंग आपको मैं इस वीडियो में बताऊँगा और मेरे हिसाब से मैं हर डाउट आपका इस वीडियो में क्लियर कर दूँगा haryana police के अकॉर्डिंग। फिर भी अगर आपका कोई क्वेरी है या कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिल सके। और यूट्यूब में हमें फॉलो करते हैं तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। सारी नोटिफिकेशन, सारी अपडेट सब कुछ वहाँ पर बताया जाता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। ये एक न्यूज़ है जिसमें haryana police के बारे में बताया गया है और देख लेते हैं हम इस न्यूज़ में क्या बताया गया है। बाकी नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगा, इस वीडियो में हम सब कुछ जान लेंगे। तो ये देख लीजिए, haryana police सिपाही सब इंस्पेक्टर भर्ती प्रक्रिया में बड़ा उलटफेर, और पहले पीएमटी होगा और फिर नॉलेज टेस्ट होगा, आखिर में पीएसटी होगा। तो पहले आपका रनिंग वगैरह करी कराई जाएगी, प्री पीएमटी होगा और उसके बाद आपका रिटन टेस्ट होगा और बाद में आपका पीएसटी वगैरह और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो भी होता है वो होगा आपका। तो जान लेते हैं, मंत्रिमंडल की मंजूरी सर्कुलेशन से ली जाएगी। मंत्रिमंडल की मंजूरी अभी बाकी है और दो सप्ताह के भीतर hssc के पास पहुंच सकता है 6000 का आग्रह पत्र। तो ये एक बड़ी अपडेट है। 6000 वैकेंसी आने वाली है haryana police Constable की, और इसमें कांस्टेबल की लगभग 5000 वैकेंसी होगी मेल के लिए और फीमेल के लिए इसमें 1000 वैकेंसी रहने वाली है। तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं haryana police की या किसी भी आ, आ, किसी भी हरियाणा के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और आगे देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा है। यहाँ पे इन्होंने लिखा है, अब लिखित परीक्षा में नब्बे प्रश्न होंगे, नब्बे प्रश्न होंगे और एक अंक होगा, एक प्रश्न का एक अंक होगा, गलत जवाब पर जीरो पॉइंट टू फाइव अंक कटेंगे। तो इसमें बताया गया है कि नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है, इसमें वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। बाकी अभी ये एक ऑफिशियल न्यूज़ नहीं है, जब ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ जाएगा तो उसमें क्लियर हो जाएगा कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं होगी। बाकी मेरे हिसाब से तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, और होती भी है तो जो बच्चे पढ़ते हैं, हार्ड वर्किंग करते हैं, उनके लिए कोई समस्या नहीं होगी। बाकी आप तैयारी अच्छे से करते रहें अपनी। आगे देखते हैं इन्होंने क्या बताया गया है।
डॉक्टर नवंबर haryana police की सिपाही और सब इंस्पेक्टर के पदों पर सीधी भर्ती के लिए जो नियम संशोधित किए जा रहे हैं उसमें भर्ती प्रक्रिया में उलटफेर है। अब सबसे पहले फिजिकल मेजर टेस्ट होगा और इसके बाद नॉलेज टेस्ट होगा। वही बताया गया पहले आपका फिजिकल होगा, उसके बाद रिटन टेस्ट होगा, पीएसटी होगा, वो बाद में पीएसटी होगा। नॉलेज टेस्ट में अब ओएमआर आधारित वही ऑफलाइन ऑफलाइन आपकी प्रक्रिया होगी। नब्बे सवाल आपसे पूछे जाएंगे, हर सवाल का एक अंक होगा और अगर उत्तर गलत हुआ तो ज़ीरो पॉइंट टू फाइव अंक कटेगा। तो मेरे हिसाब से ये भी हो सकता है कि वैसे नेगेटिव मार्किंग ना रखी जाए इस haryana police Constable में, बट जैसे अभी ग्रुप डी में किया गया है कि आपको पांच ऑप्शन मिल सकते हैं आपकी आंसर शीट में और अगर आप कोई भी ऑप्शन चूज़ नहीं करते हैं तो आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क काट लिया जाएगा। मेरे हिसाब से इस नेगेटिव मार्किंग का मतलब यही है। बाकी अगर नोटिफिकेशन आएगा तो उसमें क्लियर हो पाएगा कि कैसे नेगेटिव मार्किंग ये करने वाले हैं। तो नेक्स्ट देख लेते हैं, लिखित परीक्षा में हरियाणा से संबंधित जानकारी जानकारी कम से कम बीस सवाल होंगे। मतलब हरियाणा जीके इसमें बीस प्रश्न पूछे जाएंगे। मनोहर लाल मुख्यमंत्री मनोहर लाल से मंजूरी मिलने के बाद अब इन संशोधित भर्ती नियमों का मंत्रिमंडल से मंजूरी ली जा रही है। मतलब कि मुख्यमंत्री जो हरियाणा के श्री मनोहर लाल खट्टर जी हैं, उन उन्होंने इन नियमों को क्लियर कर दिया है कि हाँ ये नियम सही हैं। अब मंत्रिमंडल से मंजूरी मिल जाएगी तो एग्जैक्ट इन्हीं नियमों के आधार पर नोटिफिकेशन निकाला जाएगा, ऐसा हम, हम अभी तक मान सकते हैं। आगे देख लेते हैं, यह मंजूरी सर्कुलेशन के ज़रिए ली जा रही है। सर्कुलेशन को मतलब है कि कैबिनेट की मीटिंग बुलाने की आवश्यकता है। मतलब वही कैबिनेट के जो मंत्री होते हैं उनकी एक मीटिंग बुलाई जाएंगी और अगर वो वेरीफाई कर देते हैं कि हाँ ये नियम सही है, बिल्कुल आप नोटिफिकेशन निकाल देते हैं, तो उसके जस्ट एक या दो सप्ताह के भीतर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। कैबिनेट मेमोरेंडम जाए जाएगा, उनके हस्ताक्षर होंगे, मतलब वही मंत्रिमंडल के हस्ताक्षर होंगे। और ये बताया जाए बताया गया है कि उम्मीद है कि अगले सप्ताह सर्कुलेशन इन संशोधित नियमों मंत्रिमंडल से मंजूरी मिल जाएगी। मतलब ये मान के चलिए कि नवंबर के सेकंड वीक तक मंजूरी मिलने के पूरे आसार दिख रहे हैं कि मंजूरी मिल जाएगी आपकी। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के पास पुरुष सिपाही के पाँच हज़ार और महिला सिपाही के छः हज़ार पदों पर चयन करने के लिए आग्रह पत्र भेजा जाएगा। उम्मीद है कि दो सप्ताह के भीतर यह आग्रह hssc के पास चला जाएगा और उसके बाद विज्ञापन जारी हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है कि नवंबर फिफ्टीन तक कैबिनेट मंत्री से मंजूरी मिलने के बाद नवंबर के एंड में या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में नोटिफिकेशन आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। आगे इन्होंने बताया है कि वैसे तो दिवाली बारह नवंबर की है और आग्रह पत्र भेजने में बेहद कम समय है। अगर सरकार तेज़ी से काम करे तो पुलिस भर्ती का इंतजार कर रहे cet पास युवाओं को आग्रह पत्र भेजकर और hssc की तरफ से पद विज्ञप्ति कर सरकार दिवाली का तोहफा दे सकती है। तो आप मान के चलिए नवंबर के एंड तक आपको डेफिनेटली नोटिफिकेशन hssc के द्वारा haryana police Constable का देखने को मिलेगा। इसलिए आप अपनी तैयारी अभी से करने लग जाइए, जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता उससे पहले आप तैयारी में लग जाइए, क्योंकि हरियाणा में बच्चे बहुत पढ़ते हैं और बहुत सारा कंपटीशन है, बहुत से बच्चे बेरोज़गार बैठे हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि समय से पहले आप तैयारी में लग जाइए haryana police की, और ये मत बिल्कुल भी वेट कीजिए कि नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बाद हम स्टडी करेंगे। मुझे लगता है कि इस बार एग्ज़ाम भी ये बहुत जल्द लेने वाले हैं। एग्ज़ाम के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, वीडियो के एंड तक आप बने रहिए। आगे देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा है कि करना पड़ेगा। आगे देख लेते हैं इन्होंने ये थोड़ा सा इन्होंने बताया गया है कि देख लेते हैं, अब भर्ती प्रक्रिया इस तरह से होगी। पुलिस सिपाही के सभी रिक्त पदों पर सीधी भर्ती होगी, जबकि सब इंस्पेक्टर के पचास फीसदी पर सीधी भर्ती होगी, मतलब पचास फीसदी पर भर्ती होगी एससी के एसआई के जो सब इंस्पेक्टर के पद होते हैं, और जो पचास प्रतिशत पद होंगे वो डेपुटेशन बेस पर भरे जाएंगे, मतलब पदोन्नति के बेस पर भरे जाएंगे। सिपाही के लिए दस जमा दो शैक्षणिक, मतलब वही है सिपाही जो कांस्टेबल के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन होती है वो प्लस टू पास रखी गई है, जबकि सब इंस्पेक्टर के लिए ग्रेजुएशन की योग्यता रखी गई है। भर्ती के लिए सी ई टी पास होना ज़रूरी है, तो मतलब जिन जिन बच्चों ने सी ई टी का अभी जो लास्ट टाइम हुआ था सी ई टी जो जो बच्चे पास थे उनको ही इस भर्ती में एलिजिबिलिटी माना जाएगा, मतलब सी ई टी पास वाले ही haryana police का कांस्टेबल का कांस्टेबल की परीक्षा दे पाएंगे। बाकी जब नोटिफिकेशन आएगा तो एग्जैक्ट हो जाएगा। बाकी अभी मान के चलिए आप सी ई टी वाले बच्चे जो पास हैं उनको ही मौका दिया जाएगा। आगे देख लेते हैं, सबसे पहले पीएसटी होगा, वही सबसे पहले पी वो होगा फिजिकल होगा, ढाई फीसदी वेटेज होगा इसका, और यानी दो पॉइंट पाँच अंक मिलेंगे इसको जो आपकी फिजिकल वगैरह होगा। HSSC आवेदकों में से मेरिट आधार पर पीएमटी आयोजित करेगी ताकि नॉलेज टेस्ट के लिए चार गुना उम्मीदवार चयनित हो जाएं। तो ये थोड़ा सा एक गलत वो तरीका है HSSC का कि चार गुना बच्चे बुला रहे हैं, जो जिन जिन्होंने HSSC cet qualify किया था, तो चार गुना तो नहीं होना चाहिए, वैसे तो cet qualify होना चाहिए ऐसा मुझे लगता है। बट फिर भी राजस्थान में ये पंद्रह गुना बुलाया जाता है, बट यहाँ पे चार गुना है, तो सरकार को एक बार फिर से सोचना चाहिए, क्योंकि बेरोजगारी हरियाणा में बहुत ज़्यादा है, तो उसके मद्देनज़र भी पंद्रह गुना तो करना ही चाहिए। बाकी तो मेरा तो ऐसा मानना है कि हरियाणा में हरियाणा ने CET qualify करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिल सके बच्चों को और बेरोज़गारों को बेरोज़गारी भी कम की जा सके। आगे देख लेते हैं, बाकी सरकार है करेगी तो अपनी ही अपने नियम संशोधित करती है एंड टाइम पे। बाकी आगे देख लेते हैं, पीएमटी मेडिकल और मेडिकल डायबिटीज़ होगा और हाइट एक हाइट एक किलोमीटर तक की एक्यूरेसी नापी जाएगी, मैकेनिकल डिवाइस से नापी जाएगी। ये वही प्रोसेस बताया गया है कि आपकी हाइट कैसे नापी जाएगी, कौन-कौन से मेजरमेंट होंगे उसके बारे में बताया। नॉलेज टेस्ट के बारे में देख लेते हैं। नॉलेज टेस्ट नब्बे अंकों का होगा। नॉलेज टेस्ट चार गुना उम्मीदवारों को आयोजित होगा, मतलब वही है जो CET में सीईटी जो जो बच्चे पास होंगे उनका जो उनके जो उन उसमें से चार गुना जो जो टॉप के बच्चे होंगे उनको उनका एडमिट कार्ड निकाला जाएगा haryana police Constable के लिए। इस चार गुना का चयन पीएमटी आधार पर होगा, मतलब जो पीएमटी में बच्चे पास होंगे उसके आधार पर चार गुना निकाला जाएगा, डायरेक्ट चार गुना नहीं होगा। पहले जो पीएमटी क्वालिफाई करेंगे उसके आधार पर चार गुना निकाला जाएगा। नॉलेज टेस्ट की वेटेज नब्बे फीसदी होगी और नॉलेज टेस्ट में सामान्य कैटेगरी के लिए न्यूनतम पचास प्रतिशत, आरक्षित कैटेगरी के लिए न्यूनतम चालीस अंक चालीस प्रतिशत अंक लाने करने वाले भर्ती की अगली प्रक्रिया में पीएसटी के लिए बुलाया जाएगा। तो इस बार इन्होंने काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं। तो इन्होंने रिटन एग्ज़ाम में एक मिनिमम क्राइटेरिया भी सेट कर दिया है। जनरल के लिए फिफ्टी परसेंट लाना अनिवार्य होगा और जो बाकी सारी रिजर्व कैटेगरी बच गई जैसे कि ओबीसी होगी, एससी एसटी होगी, तो उनके लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स लाना अनिवार्य होगा। उसके बाद वो पीएसटी के लिए आगे भेजे जाएंगे। नेक्स्ट देख लेते पीएसटी। पीएसटी की वेटेज दो फीसदी होगी। पीएसटी डिवीजन मशीन पर मैपिंग की जाएगी। आरपीएफ आर एफ आई डी डिवाइस उम्मीदवार के साथ अटैच करने के साथ होगी। पीएसटी सभी इवेंट्स की फाइनल स्टेज होगी। अंत में ये पीएसटी आपका कंडक्ट कराया जाएगा। पीएसटी की सेकंड स्टेज पर नहीं होगा ताकि किसी कानूनी विवाद बढ़ सकता है। अब मगर मौके पर एक कमेटी गठित होगी जिसके उम्मीदवार अपनी बात सक रखेगा। तो ये तीन प्रक्रिया होंगी आपकी। पहला पीएमटी होगा, दूसरा आपका रिटन टेस्ट होगा और तीसरा आपका पीएसटी होगा। तो इन तीनों स्टेज के आधार पर आपका फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। बाकी चार गुना वाला तो सिस्टम गलत है इनका। बाकी आगे देख लेते हैं इन्होंने क्या कुछ यहाँ पे बताया है। नॉलेज टेस्ट में ये प्रश्न बता रहे हैं कि क्या क्या आने वाले हैं। बाकी नोटिफिकेशन में क्लियरिफाई हो जाएगा। जैसे H H S S C group D का एग्ज़ाम पेपर आया था अभी जो एन टी ए ने लिया था, एग्जैक्ट जो उन्होंने सिलेबस दिया था उसी के अकॉर्डिंग आया था। उसमें कंप्यूटर का सिलेबस नहीं दिया गया था और कंप्यूटर से एक भी प्रश्न नहीं आया था। तो आप जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा उसके अकॉर्डिंग ही आप तैयारी कीजिए। वैसे आप पहले से ही तैयारी कर लीजिए। इसमें देख लेते हैं इन्होंने क्या कहा है कि नॉलेज टेस्ट जो आपका कंप्यूटर टेस्ट होगा उसमें कंप्यूटर आधारित दस प्रश्न और बीस हरियाणा आधारित सवाल होंगे। मतलब कि दस क्वेश्चन आपसे कंप्यूटर के भी पूछे जाएंगे और बीस सवाल आपके हरियाणा जीके के आने वाले हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं नॉलेज टेस्ट ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, मतलब एमसीक्यू टाइप का आपका क्वेश्चन पेपर होगा। नब्बे सवाल होंगे इसके अंदर और नब्बे मिनट का आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाएगा। प्रत्येक सही उत्तर का एक अंक मिलेगा और गलत उत्तर के लिए जीरो पॉइंट टू फाइव मतलब एक चौथाई अंक कटेगा। नॉलेज टेस्ट हिंदी और इंग्लिश मतलब बाइलिंगुअल आपका पेपर होगा। नॉलेज टेस्ट में general studies, GK GS, general science आएगी, करंट अफेयर आएगा, जनरल रीजनिंग आएगी, सामान्य तर्क, मेंटल एप्टीट्यूड आएगी और न्यूमल न्यूमेरिकल एबिलिट्यूड मतलब मैथ भी आपसे पूछा जाएगा। एग्रीकल्चर से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एनिमल हस्बेंड्री से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। संबंधित और कम से कम हरियाणा के बारे में बुनियादी जानकारी से संबंधित बीस प्रश्न, मतलब वही हरियाणा से संबंधित हरियाणा जीके से बीस प्रश्न रहने वाले। सिपाही पद के लिए प्रश्नों का स्टैंडर्ड, सब इंस्पेक्टर पद के लिए किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक वाले, मतलब वही है जो कांस्टेबल का एग्ज़ाम देगा उसके लिए जो प्रश्न का लेवल होगा वो प्लस टू बेस रखा गया है, और जो ग्रेजुएशन का जो सब इंस्पेक्टर का पेपर होगा उसका लेवल प्रश्नों का ग्रेजुएशन बेस पे रखा जाएगा, ऐसा इन्होंने बताया है। बाकी नोटिफिकेशन में यू डोंट वरी क्लियर हो जाएगा, हम वहाँ पे एग्जैक्ट तरीके से उसको बिल्कुल डिस्कस कर लेंगे। मेरा बस यही सजेशन है आपसे, नोटिफिकेशन आपको नवंबर में ज़रूर देखने को मिल सकता है, आप तैयारी अभी से करने लग जाइए। पीएसटी के यूँ मिलेंगे अधिकतम अंक, ये पीएसटी के दो अंक निर्धारित किए गए हैं, जो अंतिम स्टेज होगी उसको देख लेते हैं। पीएसटी के लिए अंक इस तरह मिलेंगे, ऐसे उम्मीदवार को अतिरिक्त वेटेज दो फीसदी तक मिलेगा जो समय से पहले दौड़ पूरी करेगा। मतलब जो जिस जैसे जो समय दिया गया है ढाई किलोमीटर आपको दौड़ना पड़ेगा, बारह मिनट में पूरी करेंगे, बारह मिनट में पूरी करेंगे। अगर कोई ग्यारह से ग्यारह मिनट तीस सेकंड तक पूरी करता है तो एक अंक मिलेगा उसको, और अगर ग्यारह मिनट से कम में पूरी करता है तो दो अंक मिलेंगे। महिला एक किलोमीटर छः मिनट में पूरी करेगी, और अगर पाँच मिनट चालीस सेकंड से पाँच मिनट बीस सेकंड के बीच में पूरी करती है तो एक अंक मिलेगा, और अगर पाँच मिनट बीस सेकंड से कम में पूरी करती है तो उसको दो अंक मिलेगा। तो ऐसे पीएसटी के मार्क्स इन्होंने दिया गया है, मैक्सिमम आपको दो ही मार्क्स मिलेंगे इसमें। आगे देख लेते हैं सर्विसमैन के बारे में, यहाँ पर बताया एक किलोमीटर की दौड़ होगी सर्विसमैन की, और जो पाँच मिनट में आपको पूरी करनी होगी। अगर चार मिनट बीस सेकंड में अगर एक्स सर्विसमैन पूरी कर लेता है तो उसको दो अंक मिलेंगे, अगर चार मिनट चालीस सेकंड तक पूरी करता है तो उसको एक अंक मिलेगा। तो ये पीएसटी के बारे में इन्होंने बताया गया है। आगे पीएमटी के लिए यूँ मिलेंगे ढाई अंक, जो पीएमटी होगा स्टार्टिंग फर्स्ट स्टेज जहाँ से होगी वहाँ पे ढाई अंक दिए जा रहे हैं, वो कैसे मिलेंगे वो भी आज आ, आते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। उम्मीदवारों को हाइट और छाती मापते हैं मानकों से ज़्यादा होने पर ढाई अंक मिलेंगे। मतलब ढाई अंक आपको किसके दिए जा रहे हैं, चेस्ट के दिए जा रहे हैं और हाइट के दिए जा रहे हैं। जो सामान्य से ज़्यादा अधिक हाइट और चेस्ट होगी उनको ढाई अंक मिले जाएंगे। कैसे मिलेंगे देख लेते हैं। एनसीसी तीन फीसदी वेटेज रखा गया है, जो उम्मीदवार नॉलेज टेस्ट में पास होंगे उन सभी को दस्तावेज जांच के लिए बुलाया जाएगा, मतलब वही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बुलाया जाएगा। दूसरे सभी उम्मीदवारों यहीं से बाहर हो जाएंगे। एनसीसी सर्टिफिकेट ए ग्रेड के तीन और बी ग्रेड दो और सी ग्रेड का एक अंक मिलेगा। तो यहाँ पे एनसीसी ग्रेड का भी क्लियराई कर दिया गया है, किस किस ग्रेड के सर्टिफिकेट को कितने मार्क्स मिलेंगे। सामाजिक आर्थिक मानदंड के ढाई अंक मिलेंगे, सामाजिक आर्थिक मानदंड के ढाई फीसदी वेटेज मिलेगा, अधिकतम ढाई अंक फीसदी ही मिलेंगे इसमें, मतलब वही जो सरकारी नौकरी घर में नहीं होती तो उसको ढाई अंक मिलेंगे। तो ये इन्होंने एक नॉलेज, एक इन्होंने न्यूज़ निकाली है, तो ये हमने पूरा डिस्कस कर लिया है इसके बारे में। और फिर भी अगर आपका कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी मेरा यही सजेशन है, नवंबर के एंड तक आपको haryana police Constable का नोटिफिकेशन ज़रूर देखने को मिल जाएगा। आप अपनी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि हरियाणा में बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, बेरोज़गारी भी बहुत है, इसीलिए आप अभी से तैयारी में लग जाइए। और कहाँ से आपको तैयारी करनी चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। बिल्कुल फ्री में अगर आप तैयारी करना चाहते हैं यूट्यूब से तो आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। जीके, जीएस और हरियाणा जीके के लिए आपको यहाँ से बिल्कुल फ्री में सारा मैटर मिल जाएगा। और जीके, जीएस और हरियाणा जीके मिला के आई थिंक 40 से 45 नंबर की आने वाली है और ये काफ़ी एग्ज़ाम डिसाइडेड रहने वाली है। तो यहाँ पे आपको टू द पॉइंट सिर्फ उतना ही करवाया जाएगा जितने आपका एग्ज़ाम में आने के लिए संभावित होगा। और इतना करने के बाद कोई आपको बुक कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, डेफिनेटली आपका यहाँ से हो जाएगा हरियाणा जीके और नेशनल जीके हो जाएगा। बाकी हमारे चैनल पर ए वन थाउजेंड एम सी क्यू की प्लेलिस्ट रखी भी है। हिस्ट्री के तीनों पार्ट जैसे कि एंशिएंट, मिडेवल और मॉडर्न के तीनों पार्ट पड़े हैं, ज्योग्राफी के वन थाउजेंड एम सी क्यू पड़े हैं और पॉलिटी का वन थाउजेंड एम सी क्यू अभी पाँच से सात या दस दिन में वन थाउजेंड एम सी क्यू की सीरीज़ आ जाएगी। उसके बाद जैसे ही haryana police का नोटिफिकेशन आता है तो हम haryana police के नोटिफिकेशन के ऑफिशियल syllabus के अकॉर्डिंग आपकी क्विज स्टार्ट कर देंगे। बीस बीस पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन पर डे आप आपसे करवाए जाएंगे और ये रहने वाला है हमारा शेड्यूल। और अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी टैप कर लीजिए। और एज की भी काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि 18 से 25 साल एज मांगी जाती है इसमें कांस्टेबल के लिए और एसआई के लिए मे बी 27 या 28 साल होती है। और एज रिलैक्सेशन वैसे ही दिया जाता है जैसे सभी स्टेट्स अपने या सेंटर देता है। ओबीसी और जो भी रिजर्व कैटेगरी है एससी, एससी और एसटी को 5 साल और ओबीसी को 3 साल की छूट दी जाती है। तो ये नो, नो, नोट छोटी सी एक इन्फॉर्मेशन आई थी जो मैंने आपके साथ डिस्कस की। मेन मुद्दा ये है कि आप अपनी तैयारी में जितना जल्दी हो सके लग जाइए। नोटिफिकेशन आज नहीं तो कल ज़रूर आने वाला है, क्योंकि इलेक्शन ईयर है 2024 का, तो इन, haryana police की वैकेंसी ज़रूर आने वाली है और आप इस तैयारी में लग जाइए, क्योंकि अभी से आप तैयारी शुरू कर देंगे तो 1 से 2% आप और बच्चों से आगे हो जाएंगे। सिलेक्शन वाली तैयारी के लिए अभी ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद।